29 जुलाई 2020 को भारत सरकार 34 वर्षों के अंतराल के बाद एक नई रश्ट्रिय शिक्षा नीती लेकर आई उद्देश्य था नई पीड़ी को नई सदी की मांग के अनुरूप योग्य बनाना ये पॉलिसी 21 सदी के नवजवानों की सोच उनकी जरुरतें उनकी आशाओं अपेक्षाओं और आकांशाओं को देखते हुए बनाने का ब्यापक प्रयास हुआ है रश्ट्रिय शिक्षा नीती में ओनलाइन शिक्षा को प्राधमिक्ता और प्रोचसाहन दोनों दिया गया है जिसके सभल परिणाम कोरोना महमारी के दौरान भी सामने आए PME विद्या कारिक्रम के अंतरगत ऑनलाइन, टेलेविजन एवं कम्यूनिटी रेडियो के माध्यम से पढ़ना लिखना चालू रहा One Nation One Digital Platform से प्रेरित दीक्षा में स्कूल पाठिक्रम पर आधारित 1,85,000 से अधिक E-Content 32 भाशाओं में उपलब्ध किये गए एक वर्ष में इस प्लैट्फॉर्म पर हिट्स की संख्या 200 करोड से बढ़कर 2300 करोड हो गई है JEE and NEET की online परीक्षाइं भी हुई जिससे किसी विद्यार्थी का कोई सत्र व्यर्थ नहीं होने दिया गया अभी नए सिस्टम आ गया, online classes होने लगी है, तो जब हम स्कूल नहीं जा पा रहे थे, अब हम वो घर से पढ़ सकते है UGC ने online शिक्षण के नए दिशा निर्देश जारी किये Online कारिक्रमों की संख्या अब 37 से बढ़कर 216 और संस्थाओं की संख्या 7 से बढ़कर अब 41 हो गई है Online शिक्षण के लिए निर्मित स्वयम MOOC's Portal जिस पर वर्तमान में 814 डिग्री और डिप्लोमा कोर्स उपलब्द हैं गत वर्ष में 54 लाग छात्रों ने उस पर इंड्रोल्मेंट कराया इस नई नीती से भारत में पढ़ने आए बिदेशी बच्चों को भी हमारी सुद्रण व्यवस्था का लाभ मिला है एक तरफ निष्ठा के अंतरगत लगभग 24 लाग प्रारंभिक स्तर के शिक्षकों को प्रशिक्षत किया गया है तो गत एक वर्ष में स्किल डिवेलपमेंट मत्राले द्वारा एक लाग स्वास्ते करमचारियों को भी प्रशिक्षत किया राष्ट्रिय शिक्षा नीथी के अंतरगत सार्थक की रचना हुई जो स्कूली शिक्षा में राष्ट्रिय शिक्षा नीथी के सुचारू क्रियान वयन के लिए एक कॉम्प्रिहंसिव एक्शन प्लान है इसी नीती त्वारा राश्ट्रिय अभियान निपोण भारत की भी शुरुआत की गई जिसका लक्ष बच्चों को समझ के साथ पढ़ने और बुनियादी गणना की क्षमता को खेल-खेल में विक्सित करना है स्कूल बैग के वजन और होम वर्क को कम करने के लिए दिशा निर्देश दिये गई और बच्चों के मानसिक स्वास्तिय और तनाव से संबंधित समस्याओं का समाधान करने के लिए मनु दरपन पोर्टल और हेल्प लाइन नंबर भी लॉंच किया गया है राश्ट्रिय शिक्षा नीती में कक्षा 6 से ही कोडिंग, डेटा साइंस, फाइनाशल लिटरसी और हैंडी क्राफ्ट के वोकेशनल कोर्सेज को भी शामिल किया गया है और कक्षा 10 वी और 12 वी के लिए CBSE द्वारा Competency Based Exams की चरण बद्ध तरीके से शुरुवात की कई है गत एक वर्ष में उच्चे शिक्षा संस्थाउन ने COVID संबंधी अनेकों शोध अनुसंधान किये और हमारे कई संस्थानों की Global Ranking में सुधार हुआ है एक तरफ जहां राष्ट्रिय शिक्षा नीती भारत के शिक्षार्थियों को विश्व से जोड़ती है तो वहीं दूसरी तरफ उनमें एक भारत श्वेष्ठ भारत की अवधारना को भी सशक्त करती है नए भारत की आत्मा को प्रात्मिक्ता देती और हमारी युवाओं को 21 सदी में अपनी पहचान बनाने के लिए तैयार कर रही है नई शिक्षा नीती